हिंदी फिल्म जगत की तिकच निर्माता और निर्तेशक रकास महरा ने 17 महीं 2009 को दुनिया को अलविदा कह दिया था प्रकास महरा हिंदी सिनेमा में मसाला और मनुरंजक फिल्मों के लिए मशूर थे इतना ही नहीं उनके फिल्म जंजीर के कारणी अमिताप बच्चन को इंडर्श्ट्री में वो नाम और शोरत मिली जिसने उन्हें सरी का महनायक बना डाला अमिताप बच्चन को काम्याबी की बुलंदी तक पहुचाने में प्रकास महरा का बहुत ही एहम योगदान दहा बच्चन बिना मा बाप की गुज्रा नाना ने की परवरिस प्रकास महरा का जन्म 13 जुलाई 1949 को उत्ते प्रदिस के बिजनौर में हुआ था जन्म के तुरंत बादे उनकी मा का निधन हो गया था पिता ने सन्यास लेकर उन्हें नाना के पास अकेला छोड़ दिया मा बाप की बिना उनका पूरा बच्चपन बीता एक नाना ही थे जिन्होंने उनकी पूरी जिम्यदारी निभाई है यहीं वज़ा है कि बच्चपन के अकेले पन को उन्होंने पिल्मों के चरिये लोगों को दिखाया बच्चपन से उन्हें रेडियो पर गाने सुनने का सौक था कम उम्र में उन्होंने गाने लिखना भी शुरू कर दिया था गाने का सौक ऐसा था कि उन्होंने मन बना लिया कि वो मुंबई जाकर फिल्म इंडर्स्ट्री में म्यूजिक कंपोजर बनेंगे एक दिन मौका पाते ही वो नाना के तिजोरी से 13 रुपए चुरा कर मुंबई भ अगा रहता था इसी दौरा नाना उन्हें वापस घर ले जाने के लिए मुंबई आके काफी मनाने के पार प्रकास मेरा अपने नाना के साथ घर वापस चले गए उस दिनों तक वो वहां रहे लेकिन फिल्म इंडर्स्ट्री ने फिर वापस बुला लिया फिल्म इंडर्स् प्रकास में कैमरा हैंडल करने का काम मिल गया दीरे दीरे ये काम करने के साथ उनका रुझान फिल्मेकिंग की तरफ हो गया 1950 में उनका प्रमोशन हो गया और वो प्रोडक्शन कंट्रोलर बन गया फिल्म हसीना मान जाएगी ने बदल दिक किसमत इसी दोरान भक्षी ओफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई के इस फिल्म ने ससी का पूरा बबता लीड रोल में थी फिल्म हसीना मान जाएगी कि सफलता के बाद प्रकास मेरा का फिल्म इंडस्ट्री में कद उचा हो गया कई नामी डारेक्टर प्रोड्यूशर समेट पड़ी प्रोडक्शन कंपन बनाई जो हीट रही फिर अगली साल धर्मेंद्र जया भादोडी और संजय खान के साथ समधी फिल्म डिरेक्ट की इसके बाद जब उनकी अमिताब बच्चल से मुलकात हुई तो इतिहास रच दिया कई फिल्मों में डिरेक्शन करने के बाद प्रकास मेरा ने फैसला किया इसके बाद प्रकास मेरा उमिता बच्चन ने छे और ब्लाक बर्श्टर मुवीज दी इनमें हेरा फेरी, खोन पशीना, मुकदर का शिकंदर, लावारिस, नमक खलाल और शडाबी तक सामिल हैं इन फिल्मों में इनताब बच्चन के से सिर सिर फ्लॉप एक्टर का तमगा भी हटा दिया, दोनों की साथ में आखरी मूवी चादूगर थी और ये भी सूपर हिट थी, मुल्टिपल ओर्गन फेलियर से 69 साल में हुई मौत, प्रकास महरा फॉलिवूट के प्रहले प्रोड्यूशर थे जिन्नोंने हॉलिवूट में कदम रखा था, 80 के दशक में उन् इमूनिया और मल्टिपल ओर्गन फेलियर के वज़े से प्रकास महरा के मौत हो गई।